इसी तरह हम अपने दूसरे सवाल की तरफ बढ़ते हैं। अ, क्या मुसलमान लाजिम है कि उसको कंपलसरी ghosht khana है? क्योंकि ऐसा बताया जाता है कि भाई अगर आपको मालूम हुआ कि आप अटायर से मुसलमान दिख गए तो वाकई पहला क्वेश्चन, भाई क्या ghosht खाते हैं आप? भाई हमारे पास तो वेगन का ज़माना चल रहा है आजकल, क्या ghosht मुसलमान बोलते हैं कि एक ऐसा कॉन्सेप्ट आ गया उनके पास, हाँ ghosht खाते हैं।
जी।
तो क्या ghosht khana फ़र्ज़ है, क्या वाकई कंपलसरी खाना है, क्या मुसलमान ghosht नहीं खाए तो भी चलता? इज़ it compulsory, क्या ये कंपलसरी है कि मुसलमान ghosht खाए?
जी जी, ये जो है basically social media wars and social media allegation एक मानों में ये छोटी छोटी चीज़ों पर, छोटी छोटी चीज़ों पर जो है माइंड डाइवर्ट करके हेटरेट क्रिएट करने की कोशिश करते हैं बेसिकली।
इस पर वजाहत करिए।
अब जैसे आपने तो ghosht का सवाल किया, तो मुसलमान जब मालूम होता है तो दो तीन चीज़ें पूछते लाजिम। मुसलमान हर ghosht खाते, अच्छा बीवियाँ कितनी है तुम्हारी, मतलब ये बना हुआ है ना हमारे। मुसलमान बोलते चार बीवी, मुसलमान बोलते पांच नमाज नहीं बोल रहे, मुसलमान बोलते चा, चार बीवी बोल रहे, मुसलमान बोलते ghosht खाता क्या पूछे, तो क्या लाजिम है, सवाल आया। तो बहरहाल देखिए Allah सुब्हानहू तआला ने सूरह माइदा सूरह नंबर पांच की आयत नंबर तीन में Allah सुब्हानहू तआला ने क्लियर बता दिया कि तुम, तुम्हारे लिए हराम है मुर्दार ghosht, बहता खून, सुअर का ghosht और ऐसा खाना जिस पर Allah का नाम नहीं लिया गया, ऐसा खाना जिस पर Allah का नाम नहीं है वो भी आपके लिए, हमारे लिए, तमाम के लिए हराम है। इल्ला ये कि कोई ऐसी मुसीबत आ जाए जिसमें जान जाने की बारी आ रही है तो ये सब चीज़ें हलाल हो सकती है। तो Allah सुब्हानहू तआला ने इजाज़त तो दे दी। यहाँ पर एक चीज़ हमको समझना चाहिए कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो एक वाक़या है जिसमें नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह कह दिया कि मैं आज से शहद नहीं खाऊंगा, दूर दूर हट जाऊंगा। तो Allah सुब्हानहू तआला ने फौरन आयत नाजिल कर दी, कहा ऐ Allah के नबी, जिस चीज़ को हमने हलाल किया क्या आप उसको हराम करार कर सकते हैं? क्या उससे आप ऐसा इज्तिनाब कर सकते हैं कि हराम की कैटेगरी में चल जाए? तो अब इसका जवाब देते देते हम ये नहीं कह सकते कि भाई अगर किसी पर्टिकुलर कम्युनिटी को दुख पहुंचता है तो हम ghosht khana छोड़ देंगे, छोड़ दो भाई बिल्कुल उसको हराम के लेवल पर लेकर चलो। नहीं नहीं नहीं, जवाब यह है इसका कि अगर एक मुसलमान ghosht नहीं खाता, जिंदगी तमाम ghosht नहीं खाया उन्हें, तो भी पक्का मुसलमान हो सकता ना। इस्लाम के अरकान में से ghosht khana नहीं है, ईमान के अरकान में से ghosht khana नहीं है, नमाज के बाद ghosht khana नहीं है, ना हज उम्रे में ghosht khana है, कहीं पर भी ghosht khana नहीं है हमारे। इजाजत दी गई, हाँ भाई खाओ, मगर मैं खाया तो ही मुसलमान नहीं। ये जो सवालात करते हैं ना, उनको ये समझना चाहिए कि इस्लाम के कई सारी चीजें हैं जो परमिसिबल है, जो रिकमेंडेड है, अगर नहीं करते हैं तो उस पर पकड़ नहीं है। चार शादी की जैसे बात आ रही तो वो भी रिकमेंडेड है, वो हाईली रिकमेंडेड है, परमिसल है, परमिसिबल है। अगर तीन शादी करने वाले मुसलमान नहीं है बोलेंगे अरे नहीं, नहीं, कंडीशन ही नहीं हो, एक करने वाला भी पक्का मुसलमान हो सकता। तो बात इसमें यही है कि मुसलमान अगर है तो ghosht khana उसके लिए लाजिम नहीं है, बिल्कुल दिन में एक टाइम खाना ही खाना है भाई। मगर हमारे मुसलमानों के जबड़ों के बीच में ghosht की बोटी नहीं आए तक खाना नहीं उतरता, ये भी पक्की बात है। ये चीज़ से अपन एग्री करते आना यहाँ जबड़े के बीच में बोटी, अच्छा वो भी नरम माना, बिल्कुल सॉफ्ट, सख्त आए भी तो घर घर में घर में रहते तो चीखा मारेंगे, होटल में रहते तो फेंक के निकल जाते। एक आदत बना लिया हम, इसीलिए उनका सवाल आया।
मगर आजकल आप देखिए, हम तमाम जानते हैं आजकल जितने भी रेस्टोरेंट, जितने भी जितने भी मंदी के रेस्टोरेंट जितने भी खुले हैं, फिफ्टी फिफ्टी परसेंट हम उन्होंने सब चल रहे नहीं, सब खा रहे गोश्त, ऐसा कोई पर्टिकुलर नहीं है। वही बताना चाह रहा हूं मैं। तो जो सवाल हमसे आप कर रहे हैं, जरा रेस्टोरेंट्स में जाकर देखिए, नाइट रेस्टोरेंट्स में जाकर देखिए, फेस्टिवल्स के बाद देखिए, जबरदस्त चल रहा है वहां पर। मगर इल्जाम किसके पास है? हमारे पास। क्यों? क्योंकि हम उसका जब ये सवाल ऐसे आते हैं तो जवाब देते हैं। और ये जो सवाल है ना, ये सोशल मीडिया वॉर के सवाल थे। अभी ये बेसिकली ये जो सवाल है बहत्तर हूर का तो मीडिया तक जाता, ये गोश्त का जो है मीडिया में एक अलग नौयत पर जाता, मगर मुसलमान गोश्त खाया तो ही मुसलमान है, ये सोशल मीडिया वॉर वॉर के सवाल आते हैं। तो बहरहाल इसका जवाब यही है कि एक मुसलमान अगर जिंदगी भर भी गोश्त नहीं खाया किसी भी वजूहत से, मगर वो वजह ये नहीं रहना कि भाई मैं खाता ही नहीं भाई, तो फिर वो वाक़या याद कर लेना नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कि अपने आप पर वो चीज़ हराम नहीं कर सकते जिसको Allah ने हलाल कर दिया। ठीक है, अगर कोई बचपन से नहीं खा के है, ऐसे कई लोग हैं बचपन से नहीं खा के, उनको मच्छी की स्मेल से जो है वॉमिटिंग आ जाती, गोश्त की स्मेल से वॉमिटिंग आती, कुछ ऐसे सेंसेशंस रहते, तो उसको भी जबरदस्त मूवमेंट हो सकेंगे नहीं हो सकेगा, लाजिम नहीं है वो। तो बचपन से अगर कोई ऐसा प्रॉब्लम है या अगर कोई नहीं नहीं खाना, मैं नहीं खाना चाह रहा हूँ, मैं सिंपल कभी कभी खाता हूँ, कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो बहरहाल ये जो लोग सोशल मीडिया पर सवाल करते हैं कि मुसलमान गोश्त खाए तो ही मुसलमान है, नहीं तो मुसलमान ही नहीं है। मुसलमान रहने के लिए इस्लाम के पांच अराकीन पर अमल करना जरूरी है और ईमान के छह अराकीन पर अमल करना जरूरी है। ग्यारह अराकीन को इंशाअल्लाह इंशाअल्लाह अच्छे और बड़े पैमाने पर Allah और रसूल की इताअत करते हुए अगर अमल करेंगे तो वहां पक्के हम इंशाअल्लाह मुसलमान हो सकते हैं। ये खाने पीने से मुसलमान पक्के होने का कोई कंडीशन नहीं है।